नमस्कार, मैं हूं शिवांगी, आप सबों का स्वागत है Bihari Media में। तो चलिए जानते हैं पंद्रह बड़ी खबरों को विस्तार से। बिहार को जल्द मिलेंगे दो नए एयरपोर्ट, मुजफ्फरपुर और रक्सौल हवाई अड्डे से उड़ान भरेंगे विमान। उत्तर बिहार के दो बंद पड़े हवाई अड्डों से उड़ान का सपना जल्द ही साकार हो सकता है। जिन दो हवाई अड्डों को प्राथमिकता के तौर पर चालू करने का निर्णय लिया गया है, उसमें पताही मुजफ्फरपुर के साथ रक्सौल हवाई अड्डा भी शामिल है। बता दें कि अभी बिहार में पटना के अलावा गया और दरभंगा एयरपोर्ट से यात्री हवाई यात्रा करते हैं। जानकारी के अनुसार कुछ दिन पहले ही भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण के अधिकारी कैप्टन संजय मिश्रा व अश्विनी एस ठाकरे के साथ अन्य पदाधिकारियों की टीम में निजी कंपनी के प्रतिनिधित्व प्रतिनिधियों संग दोनों हवाई अड्डों से उड़ान की संभावना की जांच को लेकर अपना दो दिवसीय दौरा पूरा किया। विश्वकर्मा योजना को मिली कैबिनेट मंजूरी, शिल्पकारों को एक लाख रुपए तक का लोन पाँच प्रतिशत ब्याज पर मिलेगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा स्वतंत्रता दिवस पर घोषित की गई विश्वकर्मा योजना पर बुधवार को मंत्रिमंडल से मुहर लगा दी। योजना से कौशल कार्यों को बढ़ाने वाले कामगारों का कौशल विकास किया जाएगा। साथ ही एक लाख रुपए तक का कर्ज अधिकतम पाँच फीसदी ब्याज पर दिया जाएगा। बैठक के बाद रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव और केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर ने फैसलों की जानकारी दी। मंत्री वैष्णव ने बताया कि कस्बों में अनेक वर्ग ऐसे हैं जो गुरु शिष्य परंपरा के तहत कौशल से जुड़े कार्यों में लगे हैं। इनमें लोहार, कुम्हार, राजमिस्त्री, धोबी, मछली का जाल बुनने वाले, ताला चाबी बनाने वाले, मूर्तिकार आदि शामिल है। ग्रामीण अर्थव्यवस्था में इन वर्गों का महत्वपूर्ण स्थान है और इन्हें नया आयाम देने देते हुए योजना को मंजूरी दी गई। बीपीएससी से बहाली के बाद नियोजित शिक्षकों पर फैसला। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि बीपीएससी से शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया पूरी होने के बाद नियोजित शिक्षकों के संबंध में निर्णय लिया जाएगा और उन्हें सरकार से जोड़ने पर अंतिम निर्णय होगा। अभी कई मुद्दों पर विचार विमर्श चल रहा है। उन्होंने कहा कि शिक्षक मन लगाकर बच्चे को पढ़ाए। जो शिक्षक मन लगाकर बच्चों को पढ़ाएंगे उनके लिए भविष्य में भी बेहतर अवसर उपलब्ध होंगे। गायब रहने वाले शिक्षकों पर कड़ी कार्रवाई होगी, उसके आगे की राह भी मुश्किल होगी। विद्यालय में शैक्षणिक माहौल बनाने और उनके आधारभूत संरचना के लिए हर स्तर पर काम होगा। मुख्यमंत्री ने कहा कि अगले वर्ष तक राज्य सरकार 10 लाख लोगों को सरकारी नौकरी देने का लक्ष्य पूरा कर लेगी। इसके अलावा 10 लाख लोगों के लिए रोजगार के अवसर भी अगले साल तक उपलब्ध हो जाएंगे। बिहार में राज्यपाल का आदेश लंबित परीक्षाएं आयोजित कर जल्द प्रकाशित करे परिणाम। स्नातक और स्नातकोत्तर की लंबित परीक्षाओं का आयोजन जल्द कर उनके परीक्षाफल प्रकाशित करने का निर्णय विश्वविद्यालय के कुलपतियों की राज्यपाल सह कुलाधिपति राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर ने दिया है। बुधवार को उन्होंने राजभवन में सभी कुलपतियों की बैठक की और कई दिशा निर्देश जारी किए। बैठक में ये बात सामने आई कि अधिकतर विश्वविद्यालयों में परीक्षा लंबित है। कुलाधिपति ने एक एक कर सभी कुलाधिपतियों से उनके विश्वविद्यालय के पठन पाठन, लंबित परीक्षाएं, परीक्षाफल समेत कर्मियों और शिक्षकों से संबंधित तमाम जानकारी ली। उन्होंने यह भी निर्देश दिया कि विश्वविद्यालयों को परीक्षा फल समेत सभी आवश्यक प्रमाण पत्र सुविधा से प्राप्त हो, यह सुनिश्चित करें। बिहार में जल्द होगी दस हजार पदों पर अस्थायी बहाली बहाली होगी। बिहार में जल्द दस हजार से अधिक पदों पर बहाली होगी। ये सभी नियुक्तियां अस्थायी प्रक्रिया प्रकृति की होगी। राज्य सरकार के विभिन्न विभागों में रिक्त पदों पर नियुक्ति को लेकर विभागीय प्रस्ताव पर सामान्य प्रशासन विभाग ने अपनी मंजूरी दे दी है। सामान्य प्रशासन विभाग के आधिकारिक सूत्रों ने बताया कि इन सभी पदों पर नियुक्ति के लिए संबंधित आयोग आयोगों को भेजा जाएगा और नियुक्ति की प्रक्रिया जल्द शुरू होगी। सामान्य प्रशासन विभाग के अनुसार राज्य के राज्य में पंचायती राज विभाग में पंचायत सचिव के पैंतीस सौ बत्तीस पद, राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के राजस्व कर्मचारी के पैंतीस सौ पद, स्वास्थ्य विभाग में सहायक प्रधानाध्यापक के तेरह सौ अठारह पद एवं छह अन्य विशेष विशेषज्ञ चिकित्सकों के पद, श्रम विभाग में श्रम प्रवर्तन पदाधिकारी के तिरसठ पद, जल संसाधन विभाग में सहायक अभियंता के इक्यावन पद, कृषि विभाग में सहायक निदेशक कृषि अभियंता के अठारह पद एवं सहायक निदेशक पौधा संरक्षण के आठ पद, सहकारिता विभाग में सहायक निदेशक सहयोग समितियां के सात पद तथा बिहार लोक सेवा आयोग से उनहत्तरवीं प्रतियोगिता परीक्षा से जुड़े तीन सौ उनतीस पदों पर नियुक्ति की मंजूरी दी जा चुकी है। वहीं करीब दो हजार से अधिक पदों पर मंजूरी की प्रक्रिया जारी है। बिहार में मानसून कमजोर, कई जिलों में ठनका को लेकर अलर्ट। बिहार में फिलहाल मानसून थोड़ा कमजोर पड़ गया है। कई जिलों में बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। वहीं कुछ जिलों में ठनका का भी अलर्ट है। पटना सहित राज्य के अधिकांश जिले में उमस लोगों को परेशान कर रही है। राज्य में बारिश की कमी का ग्राफ बढ़ा है। अनुमान जताया जा रहा है कि 20 अगस्त तक मानसून का ग्राफ एक्टिव नहीं होगा, लेकिन इसके बाद बारिश में बढ़ोतरी की संभावना है। फिलहाल लोगों को उमस झेलनी पड़ सकती है। वहीं आज मौसम विभाग ने पटना, औरंगाबाद और अरवल में ठनका की चेतावनी जारी की है। साथ ही कुछ स्थानों पर अच्छी बारिश की आशंका है। राजधानी पटना में आज सुबह ही बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग के तरफ से जारी सूचना के मुताबिक आज राज्य के 12 शहरों में मध्यम वर्षा की आशंका है। इसके अलावा आसमानी बिजली कड़कने की भी संभावना जताई गई है। पटना, लखीसराय, बेगूसराय, मुंगेर, भागलपुर, बांका, सहरसा, पूर्णिया, सुपौल, अररिया, किशनगंज और जमुई में हल्की बारिश की आशंका है, लेकिन फिलहाल कहीं भी भारी बारिश की आशंका नहीं है।
20 अगस्त के बाद अच्छी बारिश की उम्मीद जताई जा रही है। नवोदय विद्यालय में कक्षा छह में नामांकन की बढ़ गई तारीख, अब इस तिथि तक कर सकते हैं आवेदन। जवाहर नवोदय विद्यालय में कक्षा छह में नामांकन के लिए चयन परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन करने की अब डेट बढ़ा दी गई है। नवोदय विद्यालय समिति ने शैक्षणिक वर्ष 2024-25 में छठी क्लास में दाखिले के लिए ऑनलाइन आवेदन करने की तारीख को 25 अगस्त के लिए बढ़ा दिया है। जो छात्र नवोदय विद्यालय में नामांकन कराना चाहते हैं, उनके माता पिता जवाहर नवोदय विद्यालय प्रवेश परीक्षा के लिए ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। देश के करीब छह सौ उनचास नवोदय विद्यालय के छठी कक्षा में दाखिले के लिए छात्रों को जेएनवीएसटी परीक्षा देनी होगी। यह परीक्षा दो फेज में होगी। पहले फेज की परीक्षा 4 नवंबर 2023 को, जबकि दूसरी फेज की परीक्षा का आयोजन 20 जनवरी 2024 को किया जाएगा। बिहार में आमीन बहाली परीक्षा का प्रश्न पत्र वायरल होने पर नेता प्रतिपक्ष ने कसा तंज, कहा परीक्षाओं में धांधली और कदाचार बनी बिहार सरकार की पहचान। बिहार विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष विजय कुमार सिन्हा ने अमीन पद पर की परीक्षा में प्रश्न पत्र वायरल होने पर तंज कसते हुए कहा कि सरकारी नौकरी हेतु परीक्षाओं में धांधली और कदाचार बिहार सरकार की पहचान बन गई है। सिन्हा ने कहा कि घमंडी, जुल्मी, वंशवादी और जमींदारी मानसिकता की भ्रष्टाचारी सरकार परीक्षाओं में पेपर लीक, धांधली और कदाचार रोकने में असफल हो गई है। पिछले वर्ष बीपीएससी की सड़सठवीं परीक्षा में पेपर लीक में छोटे छोटे लोगों पर कार्रवाई की गई। इसमें शामिल उच्च पदस्थ लोगों पर बाल बांका नहीं हुआ। एक चर्चित आईएएस अधिकारी को मुक्त कर उनके गृह कैडर राज्य में वापस भेज दिया गया। स्कूल की तर्ज पर बनेगा आंगनबाड़ी केंद्र। बिहार में प्ले स्कूल की तर्ज पर बनेगा आंगनबाड़ी केंद्र, जाने किन जिलों में शुरू होगा पायलट प्रोजेक्ट। राज्य में आंगनबाड़ी केंद्रों के प्रति बच्चों का लगाम बढ़ने लगाव बढ़ाने के लिए इन्हें प्ले स्कूल की तर्ज पर विकसित करने का निर्णय लिया गया है। पहले चरण में पायलट प्रोजेक्ट के तहत पटना, गया, भोजपुर, बेगूसराय एवं किशनगंज में काम होगा। इन जिलों में 30 से 30 केंद्रों को विकसित किया जाएगा, जिसमें बच्चों की उपलब्धता और उनकी बढ़ती रुचि का आकलन सेविका सहायिका करेगी। बच्चों की संख्या बढ़ने के बाद पायलट प्रोजेक्ट को अन्य जिलों में भी शुरू किया जाएगा। बिहार के में बाढ़ से एक सौ छप्पन गांव प्रभावित, अलर्ट मोड पर प्रशासन, जाने ताजा हालात। बिहार में बाढ़ से करीब एक सौ छप्पन गांव प्रभावित है। इस कारण निगरानी को बढ़ा दिया गया है। साल 2022 में बाढ़ के दौरान अति संवेदनशील स्थानों की पहचान की गई थी। वहीं अब अति संवेदनशील जगहों पर निगरानी को बढ़ाया गया है। इन स्थानों पर 24 घंटे निरीक्षण किया जा रहा है। सुपौल जिले में 120 गांव, सहरसा में 6 और कटिहार जिले में 12 गांव बाढ़ से प्रभावित है। गोपालगंज जिले के बैकुंठपुर में वाल्मीकि नगर बराज में तीन दशमलव एक पाँच हजार क्यूसेक पानी छोड़ा गया। इसके कारण बैकुंठपुर में पंद्रह गांव बाढ़ की चपेट में आ गए हैं। बता दें कि गंगा व कोसी के जलस्तर में आंशिक कमी आई हुई है, लेकिन दबाव बरकरार है। भागलपुर जिले में बुधवार को गंगा नदी के जलस्तर में पाँच सेंटीमीटर की आंशिक कमी आई है। वहीं गंगा घाटों पर पानी का तेज प्रवाह के कारण दबाव बना हुआ है। शहर के सभी गंगा घाटों पर पानी कुछ कम हुआ है। इनमें पुल घाट, शमशान घाट, मुसहरी घाट, बूढ़ानाथ मंदिर घाट, किला घाट व विश्वविद्यालय घाट है। बिहार में के के पाठक ने सभी डीएम को भेजा निर्देश, स्कूल की साफ सफाई को लेकर सख्ती जाने कारण। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक ने कार्रवाई लगातार कर, अप, अपनी जारी रखी है। एक जुलाई से लगातार स्कूलों का निरीक्षण किया जा रहा है। स्कूलों की साफ सफाई से लेकर हर चीज पर ध्यान दिया जा रहा है। स्कूलों से गायब रहने वाले शिक्षकों के खिलाफ कार्रवाई की गई। राज्य में कई शिक्षकों का वेतन काटा गया। शिक्षकों के बाद छात्र छात्राओं पर भी कार्रवाई के लिए निर्देश जारी किया गया। बता दें कि राज्य के सभी स्कूलों में अब छात्र और छात्राओं की पचहत्तर फीसदी उपस्थिति को अनिवार्य कर दिया गया है। पहले ऐसा नहीं था। अब स्कूल की साफ सफाई को लेकर डीएम को पत्र भेजा है। राज्य भर में बनेंगे सैकड़ों चेक पोस्ट, परिवहन विभाग ने शुरू की तैयारी, जाने कारण। बिहार में परिवहन विभाग ने चेक पोस्ट बनाने की तैयारी शुरू कर दी है। राज्य भर में सड़कों की लंबाई चौड़ाई बढ़ने और सड़क बेहतर होने से गाड़ियों की रफ्तार भी सड़कों पर बढ़ी है। ऐसे में सड़क दुर्घटनाएं दिन की जगह रात में अधिक हो रही है। हाल में हुई परिवहन विभाग की सड़क सुरक्षा बैठक में ये निर्णय लिया गया है कि सड़क दुर्घटना को रोकने के लिए सौ से अधिक नए चेक पोस्ट का निर्माण किया जाएगा। सभी चेक पोस्टों का निर्माण राज्य की सभी सड़कों पर जरूरत के अनुसार किया जाएगा। अधिक सड़क दुर्घटना वाले क्षेत्रों को चिन्हित भी किया जाएगा। परिवहन विभाग की ओर से वैसे सभी सड़क दुर्घटना वाले क्षेत्रों को चिन्हित किया जाता है जहां सबसे अधिक सड़क दुर्घटनाएं होती है। बिहार के सरकारी स्कूलों के लिए नई समय सारिणी जारी, अब इस समय चलेगी कक्षाएं। बिहार के सरकारी स्कूलों के कक्षा एक से आठ तक अब सुबह नौ बजे से तीन बजे तक वर्ग संचालन होगा। बिहार शिक्षा परियोजना परिषद ने कक्षा एक से आठ तक नई समय सारणी जारी की है। इसके साथ ही बिहार शिक्षा परियोजना ने एक नया खाका तैयार किया है, जिसके तहत राज्य के सभी सरकारी प्राइमरी और मिडिल स्कूल अब एक ही समय पर समय सारिणी से चलेंगे। यहाँ एक ही समय पर असेंबली होगी और एक ही समय पर कक्षाएं भी आयोजित होगी। बिहार से यूपी और पश्चिम बंगाल तक रेल की रफ्तार होगी तेज, राज्य से जुड़ी दो परियोजनाओं को मिली मंजूरी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में बुधवार को मंत्रिमंडल की आर्थिक मामलों की समिति ने केंद्रीय रेल मंत्री मंत्रालय की लगातार बत्तीस हजार पाँच सौ करोड़ रुपए की लागत से बनने वाले सात परियोजनाओं को मंजूरी प्रदान की है। इस परियोजना से पूर्व मध्य रेलवे को भी कई फायदे होंगे। इसमें पूर्व मध्य रेलवे से जुड़ी तीन व बिहार से जुड़ी दो परियोजनाएं शामिल है। इन मल्टी ट्रैकिंग परियोजनाओं के प्रस्ताव की मंजूरी से अब परिचालन से आसानी होगी और भीड़ भाड़ में कमी आएगी, जिससे भारतीय रेल के अति व्यस्त खंडों पर आवश्यक ढांचागत विकास संभव हो सकेगा।